नमस्ते दोस्तों मैं आज आपको बताने वाली हूँ आप अपने चेरे पर गिलो लाना चाते हैं तो या छे बीडी टिप से अजमाईए और आपका चेरा बेदाग और आकर्षन लगने लगेगा चानीगा केसे नमर एक दोचा की सपाई के लिए कभी कच्चा प्याच खाना चेरे के लिए अच्चा होता है इससे चेरे के दाग धबे कम होने में भी मदद मिलती है नमर दो फ्रेस दिखने के लिए आखों में आराम देना भी बेहत जरूरी होता है ज्यादा देर तक आप कम्पूटर के सामने बेटने वालों को थोड़ी थोड़ी तेर बार खिड़की के भार देखना चाहिए आखों की हलकी फुलकी एक्सिसाइज भी करना चाहिए इससे आखों को अराम मिलता है नम्मर तीन चेरे पर माक्स लगाने से चेरे की दोचा पर मोजूद मिरत्य कोशिकाय हर्चाती है इससे चेरा ही सुन्दर होता है वहां इसकिन टाइट होती है और जूरिया भी कम हो जाती है नम्मर चार इसनान करने से भी यहां चेरे पर रोनक आती है और हलाकी दस मिर्ट से जादा देर तक नहीं नहाना चाहिए जादा देर तक नहाने से भी दोचा की नमी घटती है गरम पाने से देर तक नहाने से दोचा में लाल धब्बे भी पढ़ सकते है नमबर पांच दोपेर के समय लगबग हर किसी को नीन आने लगती है कि बीच में आपको पांच मिरिट निकाल कर आखों को बंद कर ले तो यहां आपको फायदे बंद होगा इससे ना स्रीब ध्यान केंद्रित करने में मदद मिलती है बलकी रक्त में भी सेलोटिनी हार्मोन्स का इस्तर बढ़ता है या हार्मोन्स खुसी के एसास के लिए जुम्मेदार होते है नमबर छे, दिन भर की तकान उतारने में ताजा हवा मदद करती है देड, चनला या हलकी फुलकी एक्सिसाइज से भी यहां चेरे पर रोनक आती है बिटेंस की एसेक्सेस यूनिवर्सिटी के अनुसार या इनसान हलका मेसुस करता है नीले आसमान और हर्याली के बीच में भी दिमाग में ताजकी आती है यह आपके लिए बहुत ही फायदेवन होता है दोस्त आपको यह जानकारी अच्छे लगी होता है आप मेरे वीडियो को लाइक, कमेंट से रोख सब्सक्राइब जरूर करेगा मिलती हूँ नेश्ट जानकारी के सान